साथियों, लाखों कर्मचारियों की बड़ी खबरें। केंद्रीय कर्मचारियों का डीए चार फीसदी बढ़ा। स्कूलों में नहीं होगी शिक्षकों की कमी, नए निर्देश। पुरानी पेंशन होगी बहाल, अब नहीं रोक सकेंगे पेंशन। इस प्रकार की लेटेस्ट और पूरी खबर के लिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें। पहली बड़ी खबर की ओर चलते हैं। केंद्रीय कर्मचारियों का डीए चार फीसदी बढ़ा। केंद्र सरकार ने कर्मचारियों को तोहफा दिया है। एक जुलाई से केंद्रीय कर्मचारियों का महँगाई भत्ता चार फीसदी बढ़ गया है। वर्तमान में महँगाई भत्ता मूल वेतन का बयालीस फीसदी है। इस चार फीसदी भत्ते के साथ यह छियालीस फीसदी हो जाएगा। पचास लाख से अधिक कर्मचारी और पेंशनर सीधे लाभान्वित होंगे। एजी ब्रदरहुड के पूर्व अध्यक्ष हरिशंकर तिवारी ने बताया कि 12 महीने के औसत सूचकांक के आधार पर महँगाई भत्ता तय किया गया है। एक जुलाई से चार फीसदी भत्ता बढ़ाई। वर्तमान में केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनरों पर यह लागू होगा, जबकि बाद में इसी आधार पर राज्य सरकार भी सूचकांक जारी करती है, जो कि सितंबर अक्टूबर तक जारी होता है। अगली बड़ी खबर जो कि भोपाल से लगी है, स्कूलों में नहीं होगी अब शिक्षकों की कमी, क्योंकि नए निर्देश जारी कर सकती है सरकार। स्कूलों में पढ़ाने का जिम्मा संभालेगी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और कल से होगी ट्रेनिंग। आइए देख लेते हैं पूरी खबर। अब आंगनवाड़ी कार्यकर्ता को भी सरकारी स्कूलों में पहुंचकर आंगनवाड़ी पर दर्ज तीन से छः वर्ष तक के बच्चों को शिक्षकों की तरह पढ़ाना पड़ेगा। इसके लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को शिक्षक बनने की ट्रेनिंग दी जाएगी और ट्रेनिंग एक अगस्त से सात अक्टूबर तक चलेगी। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत अब विद्यार्थियों का स्कूलों में एडमिशन छः वर्ष की आयु नहीं बल्कि तीन वर्ष की आयु में ही हो जाएगा। कक्षा एक में आते आते बच्चों को साला पूर्व शिक्षा के रूप में तीन क्लास पार करना होगी। इसके लिए सरकार में महिला बाल विकास विभाग एवं शिक्षा विभाग के संयुक्त तत्वाधान में ई सी सी आई कार्यक्रम चलाने का निर्णय लिया गया है। इसके तहत आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को भी पठन पाठन कराना पड़ेगा। ई सी सी कार्यक्रम के तहत आंगनबाड़ी पर पहले भी बच्चों को साला पूर्व शिक्षा देती थी, लेकिन यह औपचारिक थी। अब इसे आधिकारिक रूप देकर राष्ट्रीय शिक्षा नीति में शामिल कर लिया गया है। इसलिए आवश्यक रूप से बच्चों को आंगनबाड़ियों में साला पूर्व शिक्षा के रूप में तीन क्लास पढ़ाना जरूरी होगा। साला पूर्व शिक्षा को आसान बनाने के लिए उद्देश्य से ऐसे आंगनबाड़ी केंद्रों को स्कूलों में शिफ्ट करने का भी निर्णय लिया है, जो स्कूलों के आसपास लगते हैं। जिले के छिहत्तर सरकारी स्कूलों में तीन सौ उनसाठ आंगनबाड़ियों को शिफ्ट करने के लिए चयनित किया जा चुका है। इन केंद्रों को कार्यकर्ताओं को स्कूलों में पहुंचकर अपने बच्चों के पोषण आहार देने के साथ साथ शिक्षकों की तरह पढ़ाना भी पड़ेगा। इस काम में शिक्षक कार्यकर्ताओं का सहयोग करेंगी। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं में को पढ़ाई में दिक्कत ना हो, इसके लिए उन्हें स्कूली शिक्षा विभाग ट्रेनिंग दे रहा है। अगली बड़ी खबर, पुरानी पेंशन होगी बहाल। आइए देख लेते हैं पूरी खबर। एनएमओ।
ओपीएस की मुहिम और रथ यात्रा का असर चारों ओर ही। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने फिर कहा, राजस्थान, हिमाचल हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़ की तर्ज पर मध्य प्रदेश में सरकार बनते ही ओपीएस होगी बहाल। प्रियंका गांधी ने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा है, आइए देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। राजस्थान, हिमाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़ में पुरानी पेंशन लागू हो चुकी है, अब मध्य प्रदेश की बारी है, वहां भी कांग्रेस की सरकार बनती ही पुरानी पेंशन व्यवस्था बहाल की जाएगी। कांग्रेस हमेशा से मानती रही है कि देश के नागरिक सरकारी सेवाओं में अपनी उम्र लगाकर देश के निर्माण में अहम योगदान देते हैं। रिटायरमेंट के बाद उन्हें आर्थिक सुरक्षा मिलनी चाहिए। बुढ़ापे में आर्थिक सुरक्षा हर नागरिक का हक है। इस सोच के तहत पेंशन व्यवस्था रखी गई थी, लेकिन भाजपा सरकार ने पेंशन खत्म करके बुजुर्गों का सहारा छीन लिया था। देश भर के कर्मचारियों की मांग को देखते हुए जहां-जहां हमारी सरकार है वहां-वहां इसे फिर से लागू कर दिया गया है। कांग्रेस कर्मचारियों की आर्थिक सामाजिक सुरक्षा को मजबूत बनाने के लिए प्रतिबद्ध है, यह कहा गया है प्रियंका गांधी के ट्विटर हैंडल से। ये आपके स्क्रीन पर भी दिखाया गया है। आखिरी और बड़ी खबर, अब चाहे जांच चले या मामला कोर्ट में उलझाओ, नहीं रोक सकेंगे पेंशन। बड़ी खबर भोपाल से है। राज्य सरकार ने सरकारी नियमों में एक ऐसा संशोधन किया है जो कि इस वर्ष या फिर एक दो या दो चार वर्ष पुराने बैक डेट से नहीं बल्कि पूरे बत्तीस वर्ष के बैक डेट से प्रदेश में लागू होगी। जी हाँ, वित्त विभाग ने ऐसा ही संशोधन किया है जिसे दो चार वर्ष नहीं बल्कि 12 सितंबर 1990 से प्रदेश में लागू किया गया है। इतने अधिक बैक डेट से लागू होने वाले ये संशोधन संभवतः हाल के वर्षों का राज्य सरकार द्वारा लागू किया गया पहला मामला हो सकता है। वित्त विभाग ने जो संशोधन किया है उसके मुताबिक प्रदेश में ऐसे पेंशनरों को बड़ी राहत मिल गई है जिनके रिटायरमेंट के समय उनके खिलाफ विभागीय जांच चल रही होती है या फिर उन्हें संबंधित कोई मामला कोर्ट में विचाराधीन होता है। अब नए संशोधन के मुताबिक शासकीय सेवा के खिलाफ चाहे विभागीय जांच चल रही हो या फिर मामला कोर्ट में लंबित हो, फिर उनकी न तो पेंशन रुकेगी न ही ग्रेच्युटी। विभाग के लिए जरूरी होगा कि उन्हें प्रोविजनल पेंशन का लाभ दे जो कि उनके मूल पेंशन के लगभग बराबर होगा। इसी तरह उन्हें प्रोविजनल ग्रेच्युटी का भी फायदा मिल सकेगा। ऐसे मामलों को लेकर वित्त विभाग ने मध्य प्रदेश सिविल सेवा पेंशन नियम उन्नीस सौ छिहत्तर में संशोधन कर दिया है। अंतरिम पेंशन के बारे में यह किया गया प्रावधान। वित्त विभाग ने नियमों में संशोधन किया है। उसके मुताबिक कार्यालय प्रमुख शासकीय सेवकों की सेवानिवृत्ति की तारीख या यदि वह सेवानिवृत्ति की तारीख को निलंबन अधीन था उस तारीख तक उस तारीख के ठीक पूर्व की थी जिसको कि उसके निलंबन में अधीन रखा गया था, अहकारी सेवा के आधार पर अधिकतम पेंशन के बराबर प्रोविजनल पेंशन अधिकृत करेगा। संशोधन नियम में यह भी साफ किया गया है कि कार्यालय प्रमुख द्वारा सेवानिवृत्ति की तारीख से शुरू होकर उस तारीख तक तथा उस तारीख को शामिल करते हुए शिक्षकों की जिसको कि विभागीय या न्यायिक कार्यवाही समाप्त होने के बाद सक्षम प्राधिकारी द्वारा अंतिम आदेश पारित किए गई सेवानिवृत्त शासकीय सेवा को भुगतान किया जाएगा। और ग्रेजुएटी के मामलों में यह किया गया प्रावधान, संशोधन में भी प्रावधान किया गया है कि विभागीय या न्यायिक कार्यवाही का समाप्त होने, उन पर अंतिम आदेश जारी होने तक शासकीय सेवक को किसी ग्रेजुएटी का भुगतान नहीं किया जाएगा। लेकिन जहां विभागीय कार्यवाही मध्य प्रदेश सिविल सेवा वर्गीकरण नियंत्रण तथा अपील नियम उन्नीस सौ छियासठ के नियम 16 के अधीन उक्त नियमों के नियम 10 दस के खंड एक, दो और चार में तय कोई पेनल्टी लगती है के लिए संस्थागित की गई है तो वहां शासकीय सेवक को नियम के अधीन ग्रेजुएटी का 90 फीसदी तक अंतरिम भुगतान किए जाने का प्राधिकृत किया जाएगा।